बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इत्तफाक में बरकत है, ये कहानी तो आपने सुनी होगी। इसी तरीके से जब हम Machine Learning के टास्क को परफॉर्म कर रहे होते हैं, अक्सर औकात लोग समझते हैं कि एक ही मॉडल को अच्छे से ट्यून कर लिया जाए, that's enough for us. लेकिन ऑन the other side कुछ साइंटिस्ट का ये मानना है, कुछ डेटा साइंटिस्ट का ये मानना है, कुछ Machine Learning के इंजीनियर्स का ये मानना है कि जब एक से ज़्यादा मॉडल्स को आप कंबाइन करके यूज़ करते हैं उसका और भी ज़्यादा फ़ायदा होता है। और जब आप एक से ज़्यादा मॉडल्स को कंबाइन करके यूटिलाइज़ करते हैं उस चीज़ को हम बोलते हैं इंसेम्बलिंग, ensemble methods बोलते हैं। और ensemble methods के अंदर तीन किस्म के मेथड्स हैं, एक का नाम है bagging और दूसरे का नाम है boosting, तीसरे का नाम है stacking. तो इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा, लेकिन आज के लेक्चर के अंदर हम boosting के मेजर एल्गोरिथम्स देखेंगे और boosting होती क्या है इसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। अगर आपने bagging के कॉन्सेप्ट्स को समझना है तो पिछले लेक्चर को आप ज़रूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर प्ले लिस्ट, प्ले लिस्ट का मैंने दिया हुआ है, या आपके सामने यहाँ पे आई बटन में आ जाएगा जब हम इस वीडियो को अपलोड करेंगे। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास Machine Learning के boosting एल्गोरिथम्स जो हैं ensemble Family के अंदर वो कौन-कौन से, आज हम उन्हें डिस्कस करने वाले हैं। उनको डिस्कस करने से पहले आपको सिर्फ एक बात मैं बता दूं कि ensemble methods जो हैं बेसिकली जब आप Machine Learning टेक्निक को यूज़ करते हैं जिसके अंदर मल्टीपल मॉडल्स या मल्टीपल एल्गोरिथम्स को आप यूटिलाइज करते हैं in order to produce one optimal predictive model, यानी कि इत्तफाक में वर-, बरकत है वाली कहानी को जब आप इस्तेमाल करते हैं मल-, मल्टीपल मॉडल्स को यूज़ करके, इसको हम बोलते हैं ensemble methods. Ensemble methods भी इसे बोला जाता है, ensemble methods भी बोला जाता है। अक्सर औकात प्रोनाउंसिएशन में आपको ऑनसॉम्बल बोला जाएगा, so don't worry about that, सिर्फ, अ, प्रोनाउंसिएशन का चक्कर है। अब इस एग्जाम्पल में आप देख लें कि हमारे पास डेटा है और डॉग है, ठीक है। लॉजिस्टिक रिग्रेशन लगाया हमने, डिसीजन ट्री लगाया और एस वी एम लगाया। दो मॉडल्स ने हमें बताया कि डॉग है, एक ने कहा कैट है। तो हमने तीनों की आउटपुट्स को एग्रीगेट किया और एट the end हमने प्रेडिक्ट कर दिया जो ज़्यादा चीज़ें आ रही थी, मतलब जो ज़्यादा कॉमन आउटपुट है उसको हमने यहाँ पे लिख दिया। तो हमारे पास ये एक stacking की एग्जाम्पल है, but we will see also कि ensemble methods में किस तरीके का हमारे पास काम होता है। तीन किस्म के हमारे पास ensemble के मेथड होते हैं। bagging, जिसको हम बूटस्ट्रैप एग्रीगेशन भी बोलते हैं, रैंडम फॉरेस्ट इसकी एग्जाम्पल है जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर देख लिया। फिर हमारे पास आता है boosting और third one is called stacking. तो bagging को हम बूटस्ट्रैप एग्रीगेटिंग भी बोलते हैं, यानी कि बूटस्ट्रैप करके एग्रीगेशन करना, यानी कि सैंपल को डिवाइड करके इन डिफरेंट सब सैंपल्स उसको एग्रीगेट यानी कि पैरेललाइजेशन के थ्रू चलाना। boosting के अंदर क्या होता है कि आप एक एल्गोरिथम को स्टार्ट करते हैं और फिर आहिस्ता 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 उसके वीक लर्नर्स को इम्प्रूव करते जाते हैं, तो फिर आपका मॉडल जो है एट the end performance में अच्छा हो जाता है। stacking में आप मल्टीपल स्टैक्ड जनरलाइजेशन करते हैं, जैसे हमने पिछले एग्जाम्पल के अंदर जहाँ पे डॉग और कैट को बताया था वो हमने की थी, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया।
अब bagging का मैं एक दफ़ा रिवाइज आपको करवा देता हूँ कि यहाँ पे ये सिंगल डिसीजन ट्री है। bagging के अंदर आप क्या करते हैं, मल्टीपल ट्रीज यानी कि ट्री ensemble मेथड के अंदर अगर बात करें, हम डिसीजन ट्री मल्टीपल किस्म के इकट्ठा एक ही जगह पे चलाते हैं, यानी कि combination of multiple decision trees, उसको हम बोलते हैं रैंडम फॉरेस्ट मॉडल, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया। सो, यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमने सैंपल को सब सैंपल में डिवाइड किया और हर सब सैंपल के अंदर इस सैंपल का कुछ ना कुछ हिस्सा है, ठीक है। This is called bagging या बूटस्ट्रैप एग्रीगेशन। और हमारे पास bagging में एक और चीज़ आती है, लाइक हम ओरिजिनल डेटा को लेके आ रहे हैं। बूटस्ट्रैपिंग का मतलब है कि हम ओरिजिनल डेटा को मल्टीपल सब सैंपल्स के अंदर डिवाइड करते हैं, ठीक है। और जो अगर हमारी क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है, हम एग्रीगेट करते हैं हर सब सैंपल की आउटपुट को, उसका मॉड चेक करके, रिपीटेड मेजर्स को हम चेक करके एट the end हम क्या करते हैं, उसका जो आंसर है हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाता है, bootstrapping, aggregating and then bagging. मतलब ओरिजिनल डेटा से हम बूटस्ट्रैप करके एग्रीगेट करके bagging की तरफ आते हैं। So this is an a kind of example for bagging या बूटस्ट्रैप एग्रीगेशंस या एग्रीगेटिंग। अब बूट boosting और bagging के अंदर क्या फ़र्क है? अक्सर औकात आप इंटरनेट पे जब गूगल इमेजेस पे जाएंगे, आपको इस तरह की काफ़ी तस्वीरें मिलेंगी जो आपको बताएंगी कि बूटस्ट्रैपिंग और bagging के अंदर क्या फ़र्क है। One of them is saying कि लर्नर वन है ये, ये लर्नर टू है, ये लर्नर थ्री है, so on and so forth, आपके पास लास्ट वाला लर्नर आ जाता है। होता क्या है कि आपने पहले डिसीजन ट्री से काम स्टार्ट किया, उसके जो वीक लर्नर्स थे वो दूसरे में ले गए, फिर उससे आगे जो वीक थे वो तीसरे में, उसको ज़्यादा प्रायोरिटी दी, फिर चौथे को, फिर एट the end आपके पास ये ए वन बाय वन करके सारा एल्गोरिथम चलता है। bagging में जो हमने पिछले रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिथम के अंदर देखा था, हम एक ही सैंपल को सब सैंपल में डिवाइड करके सारे ट्रीज को इकट्ठा चलाते हैं, ठीक है, यानी कि पैरेलली चलाते हैं। यहाँ पे हम सीरीज़ के अंदर चलाते हैं कि एक चलेगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। इसकी एक और अच्छी एग्जाम्पल आपके सामने ये डायग्राम पेश करती है कि आप सीक्वेंशियल ट्री ग्रो करते हैं, ये नहीं करते कि आप सारे के सारे ट्रीज जो हमारे bagging के अंदर थे इस तरीके से ऐसे ही बिल्कुल नीचे नहीं लेके जा रहे। हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ ट्रीज को ग्रो कर रहे हैं, यानी कि पहले एक ट्री को ग्रो किया, उसमें जो वीक लर्नर थे हमने उनको दोबारा से लिया और उन पे ज़्यादा एम्फसाइज किया, दूसरों को हम थोड़े से कम वेटेज दी और इसकी बेस पे हमने उनको करेक्ट करने की कोशिश की। और फिर तीसरा स्टेप आ जाता है और फिर इसी तरीके से आपके ट्रीज जितने होंगे उतना आपका एफिशिएंट एल्गोरिथम हो जाएगा। अब bagging एंड boosting या stacking का मकसद क्या है? मकसद ये है कि जो सिंगल इंडिविजुअल एल्गोरिथम्स हैं उनकी बजाय हम इन एल्गोरिथम्स को यूज़ करें जो हमारे पास कम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट एल्गोरिथम्स होते हैं, यानी कि ensemble Family, यानी कि मल्टीपल एल्गोरिथम्स को इकट्ठा यूज़ करना। उसका फ़ायदा क्या होगा, आपकी मॉडल की एक्यूरेसी बढ़ जाएगी, आपके मॉडल के मैट्रिक्स अच्छे हो जाएंगे, आपका मॉडल बेटर परफॉर्म करेगा as compare to the individual model. Main मकसद यही है, इत्तेफाक में बरकत वाली कहानी आपके माइंड में होगी। तो यूनियन is strength का मतलब यही है कि यूनियन ऑफ डिफरेंट मॉडल्स, जिसके बाद आपके पास एक अच्छी आउटपुट आती है।
तो ये bagging है बेसिकली। अब bagging को मुझे पता है कि काफ़ी लोगों को bagging की समझ नहीं आती, so I will explain this in a better way कि bagging किस तरीके से हम समझेंगे। अब bagging के अंदर सबसे पहला काम है जनाब बूट्स, बूटस्ट्रैप एग्रीगेशन, यानी कि आप एक ट्री लगाते हैं, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर सभी को आप इकट्ठा चलाते हैं। यहाँ पे boosting के अंदर एक ही चलेगा, फिर उससे आगे, फिर उससे आगे, फिर उससे आगे, यानी कि आप ये समझ लें कि लोगों की रेस लगी हुई है, पहले एक ट्री दौड़ता है, जहाँ पे एक ट्री ख़त्म हो रहा है उससे अगला वहाँ से उसको टच करके आगे दौड़ेगा। आपने वो मैराथन रेस देखी होंगी ना, जहाँ पे डिफरेंट टीम्स के मेंबर्स होते हैं, पहले एक बंदा एक सर्कल लगाता है, फिर दूसरा निकालता है, फिर तीसरा निकालता है, वो उसको फिर लाइट ऐसे थमा देता है कि अब तुम्हारी बारी, फिर तुम्हारी बारी, फिर तुम्हारी बारी। तो वो boosting की एग्जाम्पल है। bagging क्या है, जब पंद्रह बीस लोग एक ही टीम के इकट्ठे दौड़ पड़े, ठीक है, वो bagging है। boosting क्या है कि एक दौड़े, फिर उसके बाद दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। So this is how you can actually have an example in your mindset, so जिससे आपको bagging एंड boosting क्लियर होगा। Stacking on the other hand, जो तीसरी टाइप है हमारे पास, आप ट्रेनिंग सेट से जाते हैं, वन टू थ्री, तीन मॉडल्स को इकट्ठा चलाते हैं, उनका नया ट्रेनिंग सेट बन जाता है, फिर आप मेटा मॉडल रन करते हैं, फिर आप फाइनल प्रेडिक्शन देते हैं। यानी कि तीन मॉडल्स की आउटपुट को आपने दोबारा से एक नए मॉडल के अंदर रन किया और फिर फाइनल प्रेडिक्शन की। ये stacking की एग्जाम्पल है, ठीक है। सो हमारे पास अब तीन मेथड क्लियर हो गए जनाबे वाला, bagging, boosting एंड stacking. ये तीन मेथड्स जो हैं ये ensemble methods के अंदर हम यूज़ करते हैं टू ट्रेन आवर मॉडल, ताकि हमारे मॉडल की प्रेडिक्शन अच्छी आए, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब boosting की बात करते हैं और boosting को और भी डिटेल में देखते हैं, क्योंकि आज हमने boosting के सारे के सारे एल्गोरिथम्स जो हैं वो पढ़ने हैं। boosting क्या होगी, boosting के कौन-कौन से एल्गोरिथम हैं और कौन से एल्गोरिथम का क्या मकसद है, हमारा मेन एम क्या होता है boosting के एल्गोरिथम्स के अंदर, ये सब कुछ अभी हम देखने वाले हैं।